देख ल्यो Choupal, देख ल्यो Choupal रे सब बड़ा बडेरा, सब बड़ा बडेरा आओ जी, सब लोग लुगाया आओ जी, टाबरिया ने संग ल्याओ जी।
देख लो Choupal, देख लो Choupal रे सब बड़ा बडेरा, रे सब बड़ा बडेरा आवो जी, सब लोग लुगाया आवो जी, टाबरिया ने संग ल्याओ जी।
Choupal देखने वाला सबला दर्शकों ने राम राम सा। भाई आज आपा Choupal में चर्चा करांगा कि ग्रामीण भाई बहना ने बैंका से मिलने वाली सुविधावां कुन कुन सी हैं। भाई आम जन ने जितनी भी सुविधावां बैंक से मिले हैं बीको लाभ उठाना चाहिए, क्योंकि समय समय पर सरकार ऐसी बहुत सारी लाभकारी योजनावां बैंक के साथ मिलकर लागू करे है जिसे आम जन बीको फायदा उठा सके है, चाहे वो किसान भाई हो, पशुपालक हो, विद्यार्थी हो या आपनो कोई छोटो मोटो काम धंधो करने वालो व्यवसायी हो। आ सारी योजनावां आपने लिए सबके लिए लाभदायक सिद्ध हो सके हैं। वो बीमा योजना भी हो सके है, आपनो बचत खातो खोलबा की योजना भी हो सके है और ऐसी लोन की योजनावां भी हो सके हैं जिसे आपनो काम धंधो आसानी से लोन लेबा के बाद में हो सके है। ई के लिए आज अपने साथ चर्चा करवा के लिए पधारे हैं ANUJ BHATNAGAR जी, जो कि एसबीआई बैंक से जनरल मैनेजर हैं। अनुज साहब, थाको बहुत बहुत स्वागत है Choupal में।
जी नमस्कार।
अनुज जी, जी हाँ, आज आप बात कर रहे हैं ग्रामीण भाई बहनों ने बैंका से मिलने वाली सुविधावां का बारे में। तो सबसे पहले आपसे आई जानना चाहवा कि बैंक ऐसी कौन कौन सी सुविधावां अपना ग्रामीण भाई बहना ने दे रहे है।
जी धन्यवाद। अ, ग्रामीण भाइयों के लिए बैंक की तरफ से तरह तरह की अ, योजनाएं हैं और सबसे सर्वप्रथम अ, ग्रामीण भाइयों का जो किसान भाई हैं उनका एक बचत खाना हो बचत खाता होना सबसे ज़रूरी है। तो प्रधानमंत्री जनधन योजना के अंतर्गत अ, जो ग्रामीण भाई हैं एक बचत खाता खोल सकते हैं जिसमें कि शून्य बैलेंस से भी खाता खाता खुल जाता है।
जी।
और ये खाता दो तरीके से खुल सकता है। ये आ, किसी भी बैंक ब्रांच में जा सकते हैं, वहाँ आपको फॉर्म वगैरह भरना पड़ेगा, फ़ोटो फ़ोटो देना पड़ेगा, आधार कार्ड देना पड़ेगा या राशन कार्ड या जो भी ज़रूरी दस्तावेज़ हैं वो जो बैंक के कर्मचारी वो आपको बता देंगे। दूसरी तरह से एक एक दूसरा तरीका भी है इस खाता खोलने का कि विभिन्न बैंकों के पूरे राज्य में कई ग्रामीण सेवा केंद्र हैं जो कि अलग-अलग बैंकों से जुड़े हुए हैं। वहाँ पर भी ये शून्य बैलेंस का खाता जो है, जिसको हम सूक्ष्म अकाउंट कहते हैं या छोटा खाता कहते हैं, वो आराम से खुल जाएगा। इसमें बैंक जाने की ज़रूरत नहीं है। जहाँ ग्रामीण सेवा केंद्र भी हैं किसी बैंक से जुड़े, वहाँ भी आप जा सकते हैं तो खाता खुल जाएगा। इस खाता इस खाते खुलने के बाद तरह तरह के लाभ हैं।
जैसे कि इस खाते में आप लेन देन कर सकते हैं, पैसे का अंतरण कर सकते हैं। इस खाते में आप चाहें तो एक आवर्ती जमा कर सकते हैं, जैसे कि सौ, दो सौ, पाँच सौ रुपये का हर प्रति माह कुछ पैसा एक आवर्ती जमा में चला जाएगा, जिसमें आपको एक बचत खाते से बेहतर ब्याज मिलेगी। आप एक पाँच दस हज़ार का फिक्स फिक्स जमा भी कर सकते हैं इस खाते के अंदर। इसके अलावा इस खाते में और भी यह है जितने लेन देन अंतरण है, ये आप बैंक की ब्रांच में भी जा सकते हैं और ग्राहक सेवा केंद्र में भी कर सकते हैं। ग्राहक सेवा केंद्र मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि बैंक की बैंक की जो शाखा है, आप जानते हैं कि शनिवार को आ, हर हर दूसरे चौथे शनिवार और रविवार को बंद हो जाती हैं।
जी।
तो छः दिन लगभग महीने के किसी भी छः दिन तक जो बैंक की शाखाएं नहीं काम करती हैं। लेकिन जो ग्रामीण सेवा केंद्र हैं, जो ग्राहक सेवा केंद्र है, वो सारे दिन काम करते हैं, चाहे चाहे छुट्टियां भी हों। इसके अलावा जो सबसे प्रारंभिक चीज़ है वो है खाता होना। इसमें सबसे ज़रूरी एक एक चीज़ है जो कि ग्रामीण भाई लेते हैं लेकिन अक्सर भूल जाते हैं। इनको एक चीज़ मिलती है जिसको कहते हैं रुपए एटीएम कार्ड या रुपए डेबिट कार्ड जिसको कहते हैं। इस खाते से इनको बैंक जाने की ज़रूरत नहीं, किसी भी एटीएम में जाके, किसी भी बैंक के एटीएम में जा कर के वो अपने खाते से पैसा निकाल सकते हैं। इस रुपए कार्ड की एक खूबी और भी है कि इसमें इसको लेने के बाद और इसको चालू करने के बाद ये रुपए का ये जो आपका जब खाता खुल जाता है, इसके बाद जो रुपए कार्ड है ये आपके घर आ जाएगा। इसके बाद जो खाताधारी है उसको बैंक जाना पड़ेगा या ग्राहक सेवा केंद्र जाना पड़ेगा, वो इस खा इस रुपए कार्ड को चालू कर देगा और आप इस्तेमाल कर सकते हैं।
जी।
इसमें सबसे बड़ी खासियत ये है कि इसके साथ साथ एक लाख रुपए का दुर्घटना बीमा आपको फ्री मिलता है।
जी।
तो इस रुपए कार्ड का इस्तेमाल ज़रूर करें।
मतलब आपको बीच में एक बार रोकना चाहूँ अनुज जी कि जो रुपए कार्ड है वो कोई भी अगर आप खाता खुलवा लिया तो आपने रुपए कार्ड मिल जावे है।
जी। उसको रुपए कार्ड के लिए हामी भरनी पड़ेगी, उसको हाँ कहना पड़ेगा।
जी।
जो घोषणा पत्र है, जो एप्लीकेशन फॉर्म है, इसको टिक करना पड़ेगा कि उसको रुपए कार्ड चाहिए।
चाहिए।
जी।
तो रुपए कार्ड तो अपने लिए बहुत ज़्यादा लाभदायक हो जाए है कि आपने बैंक जाबा की ज़रूरत नहीं है, आप एटीएम से ही आपने जितनी भी राशि की आवश्यकता है आप निकाल सका।
जी।
लेकिन इको लगातार उपयोग करा वो ज़्यादा ज़रूरी है।
बिल्कुल।
तो जी हाँ, अभी आपने बताया कि एक लाख रुपए को आपने बीमो मिले है, वो क्या मिल सके है कार्ड के ज़रिए?
ये एक एक्सीडेंट या दुर्घटना बीमा है।
हम्म।
अ, अगर किसी के साथ अ, किसी कारण कोई हो जाता है तो अ, और तो ये है कि जो जो भी कस्टमर है उसकी डेथ हो जाती है तो एक लाख रुपए जो है इसके खाते में क्लेम करने के बाद आ जाते हैं।
जी, तो ई के लिए कोई शर्तें होंगी? जी हाँ कि अभी थे बताया कि रुपए कार्ड आपने इस्तेमाल करना ज़रूरी है। अगर कोई व्यक्ति रुपए कार्ड इस्तेमाल ही नहीं कर रहे है तो तो आपने बीमा नहीं मिलेगा ना?
जी बिल्कुल, इसको जैसे मैंने कहा उसको लेकर के उसको चालू करना है और उसमें एक बार जाकर के इसका एक बार इस्तेमाल करना ज़रूरी है।
जी।
एटीएम में इस्तेमाल कर सकते हैं, ग्राहक सेवा केंद्र में इस्तेमाल कर सकते हैं, इसको इस्तेमाल करना ज़रूरी है।
जी, और रुपए कार्ड ने इस्तेमाल करता ही आपनो जीवन बीमा भी शुरू हो जावे है।
जी।
जी, अब आगे के के सुविधा मिले है?
जी, इसके अलावा बचत खाता खोलने के बाद आ, सभी बैंकों के पास विभिन्न ऋण ऋण योजनाएं हैं। ऋण दो प्रकार के होते हैं, एक होता है कार्यशील पूंजी के लिए, ये साधारणतः जो किसान भाई हैं उनको जो आ, आ, बोने में, जुताई में या जो भी खर्चे हैं, फर्टिलाइज़र के खर्चे हैं, या ये बेचन या बेचेंगे उसके उसके कोई खर्चे हैं, या पानी देना है, कोई कोई चीज़ खरीदनी है, इसके लिए कार्यशील पूंजी के लिए किसान क्रेडिट क्रेडिट कार्ड दिया जाता है।
जी।
जो दूसरे तरीके का जो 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 ऋण है वो वो है मियादी, जिसको मियादी ऋण कहते हैं। मियादी ऋण तब दिया जाता है जब कोई ज़रूरत की चीज़ खरीदनी है, जैसे ट्रैक्टर खरीदना है, टिलर खरीदना है, हार्वेस्टर खरीदना है, पॉली हाउस बनाना है, या यह है कि गाय बछड़े खरीदने हैं, या जैसे मत्स्य पालन कई योजनाएं हैं आ, उसको उसको प्रारंभ करना है।
हम्म हम्म।
तो जो मियादी ऋण है वो मियादी ऋण पाँच से सात साल में किसान को चुकाने पड़ते हैं, और जो कार्यशील पूंजी पूंजी के ऋण है वो चलते रहते हैं, उसमें किसान अपनी लेन देन करता रहता है। तीसरी जो सबसे महत्वपूर्ण जो सुविधा है जो बैंकों में ग्रामीण भाइयों को मिलती है वो है बीमा की।
हम्म।
क्योंकि भारत सरकार का जो उद्देश्य था कि वित्तीय समावेशन के हेतु जो मूलभूत बैंकिंग व्यवस्था बैंकिंग सुविधाएं हैं वो किसान भाइयों को प्राप्त करी जाएं।
हम्म।
तो सबसे पहले यह है कि जो सारी व्यवस्थाएं हैं वो है आपके बचत खाते से जुड़ी। इसके बाद जब बचत बचत खाता खुल जाता है और बैंक वाले ग्रामीण भाई को पहचान लेते हैं क्योंकि उनका खाता है, वो उनके कस्टमर बन चुके हैं, वो उनके ग्राहक बन चुके हैं, तो वो जो भी ऋण जो भी ऋण चाहते हैं, जितना वो चाहते हैं, उसके लिए वो एलिजिबल हो जाते हैं।
जी बिल्कुल।
तीसरी सुविधा ये है कि जो भारत सरकार की और रिजर्व बैंक की योजनाएं हैं, तीन पेंशन योजनाएं हैं। सबसे पहली जो है प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना, ये 18 से लेके 70 तक की उम्र के बीच में जो कस्टमर जो ग्राहक है वो ले सकते हैं।
हम्म।
इसमें मात्र बारह रुपये प्रति वर्ष देने पर दो लाख रुपए का दुर्घटना बीमा मिलता है।
हम्म। प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना की आप बात कर रहे हैं, जी कि 18 साल से लेकर 70 साल को कोई भी व्यक्ति आ सुरक्षा बीमा योजना में आपनो लाभ ले सके है और मात्र 12 रुपए साल का देबा से दो लाख रुपए को आपनो बीमा मिल सके है।
सुरक्षा बीमा योजना। जी।
हाँ, तो बहुत ही चोखी योजना है। तो बहुत सारा दर्शक जो अपना देख रहे हैं, ग्रामीण भाई बहन देख रहे हैं, अगर अब तक आ योजना में आपने लाभ नहीं उठाया है तो ज़रूर से ज़रूर सिर्फ बारह रुपए मात्र में आप दो लाख रुपए को आपनो जीवन बीमा ले सका। हाँ।
जो दूसरी योजना है प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा, ये एक जीवन एक जिसको कहते हैं लाइफ इंश्योरेंस है।
हम्म।
इसमें तीन सौ तीस रुपये खर्च करने पे आपको जो है लाइफ इंश्योरेंस का कवर मिलता है दो लाख रुपए का।
हम्म। दो लाख रुपए को।
तो ये ये भी एक ऐसी जो ये भी जो ऐसी योजना है, इसका लाभ सभी को उठाना चाहिए। आ, जो तीसरी योजना है वो है अटल पेंशन योजना।
हम्म।
ये अठारह से लेकर चालीस वर्ष तक के, के जो ग्राहक है वो ले सकते हैं। मैं एक चीज़ बताना भूल गया कि जो प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना है ये अठारह से अठारह साल से लेकर पचास साल तक के जो ग्राहक हैं यहाँ ये इसको ले सकते हैं।
लोग ले सके।
जो तीसरी योजना है वो है अटल पेंशन योजना। इसमें अठारह से लेकर चालीस साल तक के ग्राहक हैं वो इसमें भाग ले सकते हैं और इसमें हर महीने कुछ पैसा जमा करना पड़ता है और जब साठ साल की उम्र हो जाती है इसके बाद एक हज़ार से लेके पाँच हज़ार तक पाँच हज़ार रुपये तक की जो पेंशन है ये इनको मिलेगी।
हम्म। साठ वर्ष के बाद में आप पेंशन उठा सका हो और एक से पाँच हज़ार रुपये तक की पेंशन आपने आ सके है।
जी। बिल्कुल।
और ई के लिए आपने कितनो ऋण देनो पड़े है? हर महीने कितने आपने प्रीमियम जमा करानो पड़े है?
ये निर्धारित है कि उम्र क्या है। अगर उम्र कम है जैसे अठारह साल है तो उसमें जो मासिक जो जमा करना पड़ता है वो पैसा बहुत कम होता है और जैसे उम्र बढ़ती चली जाती है जो मासिक जो जमा करने वाली राशि है वो बढ़ती चली जाती है।
जी। हम्म। वो बढ़ती चली जावे है।
जी।
एक चीज़ आपसे पूछनी है अनुज साहब, जिया कि आपने बताया कि प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना और प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना, आ दुनिया में फ़र्क क्या है? एक में बारह रुपये देना है और एक में तीन सौ तीस रुपये देना है।
जो पहली योजना है वो एक दुर्घटना बीमा है
जी।
और वो उसका क्लेम तभी मिलेगा जब कोई दुर्घटना होती है या मौत होती है।
हम्म हम्म।
और जो दूसरी बीमा है जो जो दूसरी योजना है वो लाइफ कवर है।
अच्छा।
आ, इसमें किसी भी कारण किसी भी कारण अकस्मात मौत हो जाती है तो दो लाख रुपए इसमें मिलेंगे।
मिलेंगे ही मिलेंगे।
जी, चाहे दुर्घटना से चाहे किसी और कारणवश।
जी, तो आ तीनों ही योजनावां बहुत चौकी है, चाहे से अटल पेंशन योजना हो, आपने पेंशन के लिए घर बैठा आपने पेंशन मिल सके है, आप चालीस साल पचास साल तक आपने पैसों जमा करवाओ और साठ साल से आपने पेंशन मिल सके, जिसे साठ साल बाद अपनी उम्र हो गई तो आप काम धंधो नहीं कर सका, तो भाई अपनी आजीविका चलावा के लिए, खाना पीना की व्यवस्था के लिए सरकार की तरफ से इतना प्रबंध है कि अपनी पेंशन आ जाएगी और आप आराम से अपना जीवन यापन कर सका। और बीमा योजना की आवश्यकता तो आप सभी समझा कि आज का दौर में इतनी भागदौड़ भरी ज़िंदगी है, कभी भी कुछ भी हो सके है, सड़क पे चलते हुए कोई हादसा हो सके है, दुर्घटना हो सके, तो ऐसो बीमो भी आपने आवश्यक है जो इतनी कम दर पे अपनी सरकार की तरफ से आपने मिल रहा है। तो आ सब योजनाओं को आपने लाभ उठाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अनुज साहब, आप बीच में एक शब्द बोलिया केसीसी, किसान क्रेडिट कार्ड के बारे में भी आपने बताया कि आ खाता के साथ में मिल सके, तो आप जो क्रेडिट कार्ड है वो क्या बनवा सका?
ये जो किसान खेती बाड़ी करते हैं, जिनके पास ज़मीन होती है और बटाई पे भी जो कृषक भाई काम करते हैं, वो भी इस सुविधा का, इस सुविधा को ले सकते हैं।
जी। हम्म। हम्म।
इसमें एक सबसे बड़ी खूबी ये है कि ये आपको जितनी आपकी जोत है, जितनी बटाई है, जिस तरह की फसल है और जिस तरह फसलवार हेक्टेयर के हिसाब से एक रेट है, उसके हिसाब से आपको ऋण मिलता है। जैसे मान के चलिए, जैसे आजकल ज्वार, बाजरा, मक्का है और बाद में और कपास है, ये जो खरीफ की फसलें हैं, तो इनका अलग अलग हेक्टेयर के हिसाब से एक रेट होता है।
हम्म। हम्म।
खरीफ खरीफ में फसलावार अलग अलग रेट होते हैं और रबी की जो फसलें होती हैं जो बाद में आएंगी उनमें भी फसलावार के हिसाब से अलग अलग रेट होते हैं। ये जो रेट होती है ये ये एक ज़िले एक ज़िले में कमेटी होती है, जो टेक्निकल कमेटी होती है, तकनीकी कमेटी होती है, वो वो निर्धारित करती है ये देखते हुए कि एक किसी किसी भी एक फसल को उगाने में, बोने में और उसको करने में कितनी लागत लगती है किसान की।
हम्म।
तो इसके हिसाब से जो किसान क्रेडिट कार्ड में है, एक किसान की एक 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 सीमा बना दी जाती है। वो कुछ भी हो सकती है, पचास हज़ार भी हो सकती है, तीन लाख भी हो सकती है, दस लाख भी हो सकती है, पचास लाख तक भी हो सकती है। तो जितने बड़े किसान होंगे, जितनी इनकी ज़रूरत होगी, उससे उतनी ज़्यादा इसकी लिमिट बनेगी। इसके लिए किसान भाई को बैंक ब्रांच जाना पड़ेगा। एक लाख साठ हज़ार रुपये तक अगर लिमिट बनती है, इसमें बैंक कोई भी चीज़ गिरवी नहीं रखता है।
अच्छा।
एक लाख साठ हज़ार के ऊपर ये है कि जो आपकी जो ज़मीन है, जो किसान की खेती बाड़ी की ज़मीन है, उसके उसके ऊपर वो बैंक में गिरवी रखी जाएगी।
और केसीसी कार्ड कोई भी ग्रामीण भाई बनवा सके है और बीको जो समय समय पर जितनी भी पूंजी की आवश्यकता पड़े है वो बित्ती बित्ती निकाल सके है।
बिल्कुल, ये इस किसान क्रेडिट कार्ड बिल्कुल चालू खाते की तरह है। इसमें रुपए कार्ड भी मिलता है। अक्सर किसान भाई भूल जाते हैं, वो समझते हैं कि जो बचत खाता है उसी में हमें लेन देन करना है, लेकिन अगर किसान भाई किसान क्रेडिट कार्ड खाते में अपना रुपए कार्ड इस्तेमाल करके जो जमा करने के लिए बैंक की शाखा जाना पड़ेगा, निकालने के लिए किसी भी एटीएम जा सकते हैं, ग्राहक ग्राहक सेवा केंद्र जा सकते हैं, इसमें लेन देन कर सकते हैं।
हम्म।
इसमें इनका जो ब्याज लगता है, जो उस ब्याज की लागत भी कम हो जाएगी। और सबसे बड़ी खूबसूरती किसान क्रेडिट कार्ड की ये है कि इसमें जो ब्याज दर है ये बहुत ही कम है।
जी जी। हम्म।
इसमें ब्याज दर इतना कम है कि आप ये लेकर चलिए कि बैंक इसमें सात प्रतिशत ब्याज औसतन ये लेते हैं।
जी।
और अगर किसान भाई थोड़े से थोड़ा सा अगर इसमें एहतियाती बरते और जो भी ऋण है वो समय से चुका दे, तो रिजर्व बैंक की तरफ से तीन परसेंट ब्याज में लाभ और मिलता है। तो मूलतः तीन लाख रुपए तक का अगर किसान क्रेडिट कार्ड होता है तो उसमें जो ब्याज की दर है वो मात्र चार परसेंट रह जाती है। और जी, और इसने आपने जैसे ये भी है कि जब अपने आप किसान जा रहे हैं, वो खुद ही जागृत हैं, वो खुद ही पैसा जमा कर रहे हैं, तो हर साल इसमें ये भी एक सुविधा ये है कि दस परसेंट और लिमिट जो उसकी सीमा है वो वो बढ़ सकती है।
जी, तो वह तो बहुत ही कम है जिसे कि पूरा लाभ उठा सका। हाँ आप बढ़ सके है, मतलब तीन लाख की जगह और भी से भी ज़्यादा आपने लोन मिल सके है।
जी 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 बिल्कुल मिल सकता है।
अनु अनुज साहब, इनमें एक आ, आ भी बात हो सके है कि भाई जो केसीसी है, जो किसान क्रेडिट कार्ड है, जिसमें आपने अकाउंट में एक लाख रुपया है तो आप अगर थोड़ी थोड़ी रकम निकाला तो वह थोड़ी थोड़ी रकम पर ही आपने ब्याज देना है, पूरा एक लाख पर आपने ब्याज नहीं देना है, जिससे आपने जो ब्याज दर है वो और भी घट सके है।
जी बिल्कुल, जैसे किसी के पास अगर पाँच लाख का किसान क्रेडिट कार्ड है, उसमें ऐसे नहीं सोचना चाहिए कि पाँच लाख रुपए पे ही ब्याज लगेगा।
हम्म। ब्याज देना है, हाँ।
अगर पचास हज़ार रुपये ही इस्तेमाल करे गए हैं तो ब्याज सिर्फ पचास हज़ार रुपये पे लगेगा।
जी, तो आपने किसान भाइयों ने तो आप बिल्कुल ध्यान रखना चाहिए कि हर किसान भाई के पास किसान केसीसी कार्ड होना चाहिए और बी को उपयोग कर लाभ उठाना चाहिए, क्योंकि आप जब एक मुश्त ऋण ले लिया तो बी पे पूरा पे आपने ब्याज देना पड़ा है, लेकिन अगर क्रेडिट कार्ड के जरिए आप ऋण लेवा तो छोटी छोटी रकम जितनी भी आपने इस्तेमाल की है बी पर ही आपने ब्याज देना है, पूरी रकम के ऊपर ब्याज नहीं देने है।
जी।
और जी हाँ, अभी अनुज साहब ने बताया अगर आप समय पर पूरा करा तो सरकार की तरफ से और बैंका की तरफ से तीन परसेंट की छूट भी आपने मिल सके है।
ये किसान क्रेडिट कार्ड में दो तरीके की छूट होती है। मैंने मैंने एक छूट बताई नहीं है कि इसमें दो परसेंट ब्याज सात परसेंट के ऊपर लगभग मान के चलिए नौ परसेंट होता है, तो दो परसेंट की की ब्याज छूट हमें मिलती है, वो सभी को मिलती है तीन लाख रुपए तक।
जी। हम्म। हम्म।
और जिन किसान भाइयों ने आ, आ, तारीख के पहले या तारीख तक पैसा जमा कर दिया उनको तीन परसेंट अतिरिक्त मिलती है।
अतिरिक्त।
लेकिन ये याद रखना होगा कि सिर्फ तीन लाख रुपए तक ये मिलता है।
हम्म। इसकी सीमा तीन लाख रुपए निर्धारित कर दी गई है। अगर तीन लाख तक को ऋण आप समय पर चुका दिया तो आपने फायदा हो सके है।
जी। हाँ, ये
और एक बार आपने दर्शकों ने आ भी बता दिया कि भैया अगर आप समय पर ऋण नहीं चुकावा तो के के नुकसान भी हो सके, जिसे भाई सतर्क रहे में और समझदारी से अपनो काम करें कि आपनो जितना भी ऋण है वो आसानी से चुका दें।
सबसे अच्छी बात तो ये है कि जो किसान भाई समय से ऋण चुका देते हैं तो बैंकरों को खुशी होती है उनकी कोई भी ज़रूरत पूरी करने में।
जी।
हालांकि बैंक सभी के लिए सभी की ज़रूरत पूरी करने के लिए तत्पर रहते हैं, लेकिन बैंकों का काम आसान हो जाता है।
जी बिल्कुल, बिल्कुल सही बात बोली है कि अगर आप सही तरीका से काम करेंगे तो बैंक वाला भी आपने सहयोग करेगा, अपना ऋण की माफ़ी भी कर देगा थोड़ी बहुत और अपना जो ब्याज है वो भी कम हो जाएगा। अनुज साहब, महिलावां के लिए खास करके के सुविधा हो सके है, जैसे अपनी बहुत सारी ग्रामीण महिलावां मिलकर स्वयं सहायता समूह बनावे हैं, कोई भी चीज़ को उत्पादन करे हैं, कोई पापड़ मंगोड़ी अचार को काम करना शुरू करे है, कोई भी व्यापार धंधो सिलाई को काम शुरू करना चाहे या कोई मशीन खरीद के लिए, तो भी इनके लिए ऋण की क्या व्यवस्था हो सके है?
जी, महिलाओं के लिए स्वयं सहायता समूह की जो जो सुविधा है इसमें कई महिलाएं गृह उद्योग में, जैसे आपने बताया पापड़ बेलने या अचार में, या जिसको कहते हैं राजस्थान में बहुत सारे हैंडीक्राफ्ट वगैरह बनते हैं, हाँ, तो इनमें इनका बहुत बहुत योगदान होता है।
हाँ। बिल्कुल।
तो महिलाओं के लिए स्वयं सहायता समूह की जो योजना है वो सभी बैंकों के पास है।
हम्म।
इसमें दस से लेके बीस तक जो महिलाएं हैं इसका एक समूह बना देती हैं और तीन से छः महीने तक जो ये है, इसी जो इस समूह के जो सदस्य हैं ये आपस में लेन देन करते हैं।
हम्म।
छोटो इसमें खाता खुलता है बैंक में, जिसको स्वयं सहायता समूह का खाता खुलता है, सभी बैंकों में खुलता सभी बैंकों में खुलता है खुलते हैं।
हम्म।
इसमें जो खाते की संचालक होती हैं, प्रमुखता दो लोग होते हैं, उन उन्हीं का हम उनकी पहचान वगैरह ये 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 सब लेते हैं।
जिनके नाम से आप खाता खोल सका।
हाँ, वो जो मेन खाता है हम उसी में लेते हैं।
जी।
बाकी जितने भी सदस्य हैं उन सबका बचत खाता खुलता है और जो इनका प्रमुख खाता है वो उसमें ये तीन से छः महीने तक लेन देन करते हैं।
हम्म।
और छः महीने के बाद इसमें इसमें पांच चीज़ बहुत ही ज़रूरी है। इनमें जो पांच चीज़ करती हैं कि इसमें नियमक नियमित रूप से ये इनकी बैठक होनी चाहिए जो स्वयं सहायता ग्रुप के सदस्य हैं।
हम्म।
इसमें ये नियमित रूप से ये लेन देन करेंगे, इसमें ऋण अंतरण भी करेंगे, एक दूसरे को कुछ पैसा देंगे और फिर वो वापस भी लेंगे उसको।
हम्म।
और इसके बाद जितने भी खाते वगैरह हैं इसमें इनको अपने अलग से खाते खाता खा, खाते रखने पड़ते हैं, उस खाते का रिकॉर्ड भी इनको रखना पड़ता है।
जी।
तो ये सब होने के बाद तीन से छः महीने के बाद ये स्वयं सहायता समूह बैंक से ऋण लेने के लिए ऋण लेने के लिए हाँ योग्य हो जाता है।
योग्य हो जाता है।
और इसमें जो महिलाएं हैं इनको तीन लाख तक का जो ऋण है, इसमें इसमें भी वही चीज़ है कि तीन लाख तक का जो ऋण है इसमें इसमें ब्याज दर बहुत ही कम है।
जी।
जी।
महिलाओं के लिए विशेषकर कम रखी गई है।
हाँ, महिलाओं के लिए विशेषकर ये कम रखी गई है। और इसमें यह है कि जो जिस जिस भी गतिविधि के लिए जो उनको ऋण मिलता है, जैसे पाँच लाख तक का ऋण मिल सकता है आसानी से, तो पहले साल एक लाख मिलता है, फिर दूसरे साल एक लाख एक और मिलता है, फिर फिर तीसरे लाख एक लाख और मिलता है, और चौथे पाँचवें साल एक एक लाख करके इनको इनको ऋण दिया जाता है।
हम्म। बढ़ती चली जावे है रकम। जी।
तो जिस तरह की ज़रूरत होती है, जैसे कि आपने बताया कि कोई गृह उद्योग है, जैसे पापड़ वगैरह है या कुछ करना है, इसके लिए कार्यशील पूंजी होती है, तो उसकी तरीके से लोन उनको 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 ऋण दिया जाता है।
जी जी।
कोई चीज़ खरीदनी है तो उसको इस प्रकार से ऋण दिया जाता है।
जी हाँ, थे शुरू में ही बता चुके हो कि दो तरह का ऋण आपने मिल सके हैं कि कार्यशील पूंजी के लिए ऋण मिल सके है और एक मियादी तौर पर ऋण मिल सके है।
जी। जी।
आ बहुत ही चोखी बात है कि महिलावां भी अगर आपनो कोई व्यवसाय शुरू करना चाहे तो एक स्वयं सहायता समूह बना सकती हैं, दस पंद्रह या बारह औरतों को मिलकर, और छः महीने तक भी इन्हें लगातार चलावा तो आप योग्य हो जावा कि बैंक से आपने ऋण मिल जावे। पहले का ज़माना में जब साहूकार की वो हुई होबो कर रही कि आप ब्याज लेबो करो तो आपनो ब्याज ही खत्म नहीं होतो हो। इसलिए आपने बैंका ने धन्यवाद करना चाहिए कि एक ऐसी कड़ी आम जनता के लिए सरकार की तरफ से आई है कि आसानी से आपने ऋण भी मिल सके है और कम ब्याज पर आपनो काम भी पूरा हो सके है। नहीं तो आप पुराना ज़माना की तरह आपनो ऋण ही खत्म नहीं हो रहे हो, अपनी ज़मीन जायदाद सब गिरवी रखने में आ गई। तो अब आई पूछूंगा कि ऋण लेबा की के प्रक्रिया हो सके है, क्योंकि ऋण कोई भी ले सके है, किसान भाई ले सके है, पशुपालक हो सक, ले सके है, महिला ले सके है, विद्यार्थी ले सके है। तो एक आम जो प्रक्रिया है ऋण लेबा की वो क्या है?
आम प्रक्रिया में ये तो मैं मान के चल रहा हूँ कि आ, <coughs> किसान भाइयों का खाता है, सभी सभी बैंक में है, तो आ, खाता खुलवाना पहचान के लिए बहुत ज़रूरी है।
हम्म। जी।
तो जैसे मैंने बताया कि दो प्रकार के ऋण हैं। किसान क्रेडिट कार्ड पे तो हमारी बातचीत हो ही गई है। आ, एक विभिन्न प्रकार के ऋण होते हैं और ऋण में ये देखा जाता है कि इसकी ज़रूरत क्या है।
हम्म।
तो किसान क्रेडिट कार्ड तो फसलों के लिए होता है। एक दूसरी तरीका, एक एक किसान क्रेडिट कार्ड पशुपालन के भी दिया जाता है।
अच्छा।
तो इसमें जैसे जो किसान भाई हैं जिनके पास तीन से जिनके पास गाय भैंस वगैरह है, तो उनके जैसे आहार के लिए उनके कोई इंजेक्शन है या कोई इलाज वगैरह है या उसके लिए रख रखाव के लिए ये कि, जिसको हम किसान क्रेडिट कार्ड डेयरी कहते हैं या एनिमल हस्बेंड्री कहते हैं, ये मत्स्य पालन के लिए भी दिया, के लिए दिया जाता है।
हम्म। डेयरी। जी।
किसान जो किसान भाई हैं उनके लिए एक गोल्ड लोन भी उपलब्ध है, जिसको एग्रीकल्चर गोल्ड लोन हम उसमें कहते हैं।
हम्म।
तो इसमें जो है, जो गोल्ड है, आभूषण वगैरह है, इनको गिरवी रख करके बैंक बैंक की शाखा में आ, आ, जो है आ, आपको आपको ऋण मिल सकता है।
ऋण मिल सका है। जैसे पशुपालक की आपने बीच में बात करी, तो पशुपालक ने अगर कोई पशु खरीदनो है या बीका जी अभी आप थे बता रहे हैं कि रख रखाव के लिए कोई आवश्यकता है, तो बी के लिए भी आप ऋण ले सका?
हम्म। जी बिल्कुल। आ, इसमें दो तीन प्रकार की योजनाएं होती हैं।
हम्म।
आ, इसमें एक मुद्रा डेयरी योजना है और ये दस लाख रुपए तक की है।
जी। हम्म।
तो इसमें आ, आ, इसमें कोई भी इसमें इस्तेमाल हो जो कि पशु के रख रखाव का हो, जैसे मान के चलिए शेड बनाना है, मान के चलिए कोई कुआं खोदना है, पानी सप्लाई के लिए, कोई दूध को ठंडा रखने के लिए कोई मशीन रखनी है, या कोई दीवार बनानी है, या कोई जानवर खरीदने हैं, या जानवरों को इलाज के लिए है, या जानवरों के बीमे के लिए है, जो कि आजकल बहुत ज़रूरी है, ये ऋण इसके लिए इसके लिए दिया जाता है।
हम्म। हम्म।
ये दस लाख रुपए तक का है। इसमें जो प्रथम एक लाख रुपए है वो उसको हम ओवरड्राफ्ट की तरह देते हैं। ये ओवरड्राफ्ट मतलब ये एक चालू खाता है एक तरीके से।
जी।
और एक लाख से लेके दस लाख रुपए तक का भी एक ओवरड्राफ्ट का खाता होता है। इसमें इस प्रकार से ये चलता है कि जैसे किसी ने मान के चलिए पाँच लाख रुपए लिए मुद्रा डेयरी योजना में, तो एक लाख रुपए तो ओवरड्राफ्ट हो गया हो गया, इसमें वो लेन देन कर सकता है।
हम्म।
बाकी जो चार लाख होता है, इसमें जो चार लाख की जो सीमा है वो धीरे धीरे घटती रहती है हर महीने, और इसमें उसको उस उतना पैसा डालना पड़ता है ब्याज सहित, जिससे कि वो सीमा के अंदर है।
अच्छा। अच्छा।
तो थोड़ी देर के बाद जो एक लाख के ऊपर की जो एक लाख के ऊपर की जो जो हमने जो लोन दिया है वो घट घट के ख़त्म हो जाता है।
हम्म। वो अपने आप ही धीरे धीरे अपन चुकाता रहे और ख़त्म हो जाए।
जी, और बिल्कुल, और इसमें कोई भी चीज़, कोई भी गिरवी, कोई भी सिक्योरिटी देने की इसमें ज़रूरत नहीं रहती है।
जी।
जो जिस चीज़ के लिए इस्तेमाल करते हैं सब, अगर आपने कोई शेड बनाया है, कोई कुआं खोदा है, जानवर लिया है, तो वही जो होता है वही बैंक के पास एक सिक्योरिटी होती है।
हो सके है।
जी।
अनु साहब, एक प्रश्न और आपसे लेना चाहूँ कि जिया की महामारी को दौर चल रहा है तो हर व्यक्ति घर से बाहर निकलबा से डरे है, कोई व्यक्ति बैंक जानो नहीं चाहे, तो घर बैठा बैठा आप आ सारी सुविधाओं का लाभ किया ले सका?
सबसे पहले जैसे मैंने आपको जैसे ज़िक्र हुआ था कि एक बड़ी आ, आ, सरल सी चीज़ है जिसको रुपए कार्ड कहते हैं।
हाँ।
तो किसान भाई क्यों जाते हैं बाहर, क्यों क्यों उनको उनको बैंक क्यों क्यों जाना होता है? पैसा निकालने के लिए या पैसा जमा करने के लिए।
हम्म।
तो एक चीज़ तो ये है कि <clears throat> अगर रुपए कार्ड किसान भाई इसको इस्तेमाल करें तो सिर्फ किसान भाई को एटीएम तक जाना पड़ेगा।
हम्म।
बैंक में लाइन लगाना या बैंक में कभी-कभी देखिए अक्सर हमारी ग्रामीण शाखाओं में भीड़ रहती है, तो आ, इसमें आजकल जैसे आपने बताया जाने में थोड़ा सा खतरा रहता है, लेकिन अगर रुपए कार्ड का इस्तेमाल करें, किसी की सहायता ले लें, तो एटीएम से पैसे निकाल सकते हैं।
भीड़ हो जाती।
इस रुपए कार्ड से जो ग्राहक सेवा केंद्र है बैंक के, वहाँ जा कर के भी आप पैसा निकाल सकते हैं।
हम्म।
दूसरा एक होता है कि जो अगर किसान भाइयों का बैंक शाखा में खाता है तो जिसको हम कहते हैं इंटरनेट बैंकिंग या डिजिटल बैंकिंग, आप मोबाइल से भी सारी बैंकिंग सुविधाओं का लेन देन कर सकते हैं, तो इसमें पैसे आप ये है कि आप निकाल तो सकते नहीं हैं मोबाइल से, इसके लिए तो आपको एटीएम जाना पड़ेगा, रुपए कार्ड इस्तेमाल करना पड़ेगा।
हम्म। इस्तेमाल कर सका, बिल्कुल।
लेकिन हाँ, पैसे का अंतरण, पैसे का लेन देन, और जिसको आजकल कहते हैं ना ऑनलाइन शॉपिंग,
हम्म।
जी, आपनो जितनो भी बाहरी व्यवहार है वो सब आप ऑनलाइन कर सका और पैसा निकालबा के लिए आपने जो रुपए कार्ड है भी को इस्तेमाल कर सका।
आज जी। <coughs> बिल्कुल कर सकते हैं।
हाँ।
बिल्कुल कर सकते हैं। जो आपकी बीमा योजनाएं हैं, जो निवेश की योजनाएं हैं, सब आपके मोबाइल से हो जाएंगी।
जी। जी अनुज साहब थे इतनी चोखी जानकारी लेकर आया, मैं थाको धन्यवाद करना चाहूँ और अपना ग्रामीण भाई बहना की तरफ से आपकी बैंक ने भी धन्यवाद करा कि भाई बैंक इतनी सारी योजनाएं चला रहे हैं अपने ग्रामीण भाई बहना के लिए, चाहे से जीवन ज्योति हो या बीमा योजना हो या व्यवसाय चलावा के लिए हो, भी के लिए थाको बहुत बहुत धन्यवाद। आज की Choupal में बस इतना ही, फिर मिलांगा एक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए राम राम साहब।